साईयो अरे दादा दादा घर में ये हाल है तो बाहर वालों से उम्मीद भी क्या कर सकते हैं हम जिवो एक तू ही है जो निष्ठा का अर्थ समझती है और एक ये है जिसे अपने पती से अधिक संसार की चिंता है दरवल कायर मानसिकता के लोग होते हैं वो जो अपने हित से पहले दूसरों के हित के बारे में सोचते हैं उनके प्रति सानुभूती रखते हैं दयाफाव रखते हैं और तुमारे करण मेरा पुत्र भी दुरवल बंता चाहरा है रुकमेनी जो भी हुआ है वो के वन एक जीतावनी है कि मेरे साथ विश्वास खात करने वनों के साथ मैं क्या कर सकता हूं बले वो कोई भी क्यों नहों हरी ओम उनुन आमरी एक नहीं सुनी सब सामान निकाल के बाहर फेख दिया हम खाने के लिए बैठने ही वाले थे की हम आप ऐसी हालत में इतना नहीं रोते देखो मैंने कितने सारे वेंजन बनाए है तुम खाना खाल मैं कली अपाजी के साथ जा कर उन से बात करता हूं कुलकर्णी सरकार इसे कैसे कर सकते हैं हम सब को मिल कर कुछ करना होगा मादब कुद को अकिला मत्समजना हम सब तुम्हारे साथ है भामा, खाना खाओ नहीं तई, मुझे भूंग नहीं है भामा, देखो यह सब तो तुम्हारे पसंद के वेंजन है न और आज ही तो तुम कह रही थी कि अगर तुम्हारी आई होती तो यह सब तुम्हें बना कर खिलाती यह कैसा सैयोग है मा ने एक बेटी की इच्छा पूरी कर दी तुम यह खाना खाकर इस मा की इच्छा भी पूरी कर दो हामा यह सब इश्वर की ही क्रिपा है ओ कहते है किसमत जिसको कर का भल है जीवन में कर्मयोग का मारी अकल है जो कुछ है हाथ में तेरे देटी कर है अच्छी कर्म किये जाए तो जीवन सबल है कर जो का दो कियीो बुम यह खायी जी. ये तो अती हो रही है दिन प्रति दिन कुलकरणी सरकार का अत्याचार तु बढ़ते जा रहा है माधव, चाहे कुछ भी हो जाए तुम दोनों ये गाव छोड़के कहीं नहीं जाओगे ये गाव जितना हमारा है उतना तुम दोनों का भी तो है ये लो, तुम्हारी सेहत के लिए अच्छा है यमुना की शादी हो जाने के बाद से ये घर सूना हो गया था लेकिन कल राज से ऐसा लग रहा है कि ये घर फिर से बस गया है हरे यमुना से याद आया कि मैंने तात्या को विद्याले भीजा है और मैं यहां आगई अगर पाच्छाला बंद है तो वो वहां क्या करेगा होने या ना होने से क्या तुम्हारा करतव बदल जाएगा इतना याद रहे कि करतव यका निर्वा रुकना नहीं चाहिए किसी भी हाल में मैं उसे लेकर आती हूँ रुकिए वाईजार का मैं जा रहूं आओ साई ने मुझसे वादा लिया था कि चाहे कुछ भी हो जाए बच्चों की पढ़ाई रुकनी नहीं चाहिए शायद साई को पहले से यावास हो गया था कि ऐसा कुछ होने वाला है साई ने संकेद दिया था कि ऐसा कुछ होगा हाँ बाईजार का धर्गी साफ सपाई करो और जिन चीजों का इस्तेमाल नहीं करते हो उन्हें हटा दे थुड़ी जगा बनाओ घर में ताकि मैं के लिए जगा मली इनको नहीं बाईजार था साई ने हमें भी संकेद दिया था उन्हें का था कि घर की सफाई करो घर में जगा बनाओ ताकि मैं की जगा बन सके वो जानते थे कि तुम लोग यहां आने वाले हो वो जाते भी यही थे साई ने कहा है तो सब कुछ अच्छा ही होगा देखना तुम लगता है आज विद्याले की छुपती है नहीं नहीं अच्छुपती नहीं है अगर होती तो अध्यापक जी हमें पहले ही बता देटे हो सकता है वो कहीं बाहर गए हो हमें बाहर बैटकर उनका इंतजार करना चाहिए आओ यह यहां क्यों बैटो तुम लोग चलो जा अपने गर दिखाई नहीं देता विद्याले बंध हो चुका है और तुम्हरे अध्यापक को भी हमने यह से भगा दिया है वो सकता है तुमने इनके अध्यापक को इस घर से भगा दिया हो पर इन बच्चों के जीवन से इनके अध्यापक को कभी नहीं निकाल सकते हैं वो देखो वो साई वो साई वो साई वो साई मैं अपना वादा पूरा करूंगा साइं मैं इन बच्चों को पढ़ाता रहूंगा चाहे विद्ध्याले हो या ना हो तुम्हारा विद्ध्याले होगा मादा खुले आस्मान के नीचे मतलब दुआर का माई में? नहीं वहाँ कैसे पढ़ा पाऊंगा? साइं वहाँ तो लोग आते जाते रहते हैं न? बच्चों का ध्यान नहीं लग पाएगा तो फिर ऐसी जहां विद्ध्याले बनो जो प्रक्रति मा की गुध में हो एक ऐसा विद्ध्याले जो वैसा हो जैसा की रिशिमुनियों के आश्रब में होता था ताकि बच्चे कितावी ज्ञान के अतिरिक्त अपने आसपास के वातावरण से भी सीखे प्रक्रति से अनुशासन, द्रड़ता और संदक्षन का पाट सीखे जिम्मेदार नागरिक बने जाओ माधब, अज्ञानता के अंदकार को दूर करने की अपनी आत्रा दोबारा शुरू करो आओ बच्चो, मेरे साथ ओ चल रामजी भला करे चलो भाईया चाह कर रहे हो चलिये न भाईया चलो भाईया साई दीखे न, रामजी भाईया को विश्वास ही नहीं हो रहा है कि विबूती से मैं ठीक हुआ हूँ इन्हें लगता है कि राक्सी इलाज नहीं होता ये कहता है कि मैं जूड बोलता हूँ मैं एहमद नगर में अंग्रेजों के विद्ध्याले में पड़ता हूँ और वहां मुझे ये सिखाया गया है कि जब तक सबूत ना मिले तब तक किसी पे भरोसा नहीं करना चाहिए मेरी तपे तो ठीक हो गई ना यहीं सबूत है हो सकता है तो पहले से ही ठीक हो रहा हो कैसे पता कि राक से हुआ अब मेरे सामने किसी को ठीक करके दिखाएं तब मुझे विश्वास होगा ना पर हम दोनों तब पहले से ठीक हैं तो साइक इसको ठीक करेंगे है मेरे पास एक चीज उसे ठीक करके दिखाएं तो मैं मानूगा अगर भीभूती इंसानों पर काम कर सकती है तो इस फल को भी ठीक कर सकती है है ना देखा मना कर दिया ना नहीं कर पाए ना चली यहां से तु भी किसी की भी बातों पर विश्वास कर लेता है चल फल से जादा महत्वपूर्ण है उस पेड़ को बचाना जिससे तुम इसे तोड़ कर लाए हो क्या हुआ है पेड़ को उस पेड़ में कीड़े लगे हुए है जो फलों को भी सडा रही है मैं तुमें विभूती देता हूँ इसे पानी में मिलाकर पेड़ की जड़ों में डालना पेड़ बच जाएगा और फल भी स्वस्थ हो जाएंगे आपको कैसे मालूम कि पेड़ में कीड़े लगे हैं तूने बताया मैं तो आपके साथ है था मैं किसे बताऊंगा तो सड़े वे फल को देखके आपने अंदाजा लगाया होगा है ना इससे कुछ सिद्ध नहीं होता आप अपनी बिभूती अपने पासी रखिये आप अनपर लोगों को मुझे बना सकते हैं मुझे नहीं दादा जी की याद नहीं आती तुमारे दादा जी को वो पेड़ बहुत प्रिये था ये जानते हुए भी तुम उसे नहीं बचाओगे जब तुम पाँच साल के थे तब तुमने और तुम्हारे दादा जी ने मिलकर वो पौधा लगाया था पौधा धीरे धीरे बढ़ा हुए तेड़ बन गया तो तुम्हारे दादा जी ने उस पर जूला डाला तुम्हारे दादा जी तुम्हें जूला जूलाते तुम्हारे साथ खेल दे और शाम को पेड़ के सबसे अच्छे फ़ल जुनकर तुम्हें देते थे लेकिन दादा जी की मृत्यों के बाद तुमने उस पेड़ का खयाल नहीं रखा उसमें कीड़े लग गए वो पेड़ मर रहा है अगर तुमने उसका खयाल नहीं किया तो वो गिर जाएगा और उसके गिरने के साथ ही तुम अपने बच्पन की निशानी अपने दादा जी की दी हुई सबसे प्यारी चीज़ उस पेड़ को हमेशा के लिए खोदोगे अपको कैसे मालू मेरे दादा जी के बारे में दादा जी को गुजरे हुए साथ साल हो गए मैंने आज तक किसी से दादा जी के बारे में बात नहीं की आज भी नहीं कर पाता हूँ पर मैं उन्हें हर दिन याद करता हूँ उठो तुम्हारे दादा जी अब तुम्हारे साथ नहीं है लेकिन उनकी सबसे प्यारी चीज़ उनकी निशानी वो पेड़ तुम्हारे साथ है उसकी देख बाल करो ख्याल रखो उसका फिर देखना उसकी चाओं में तुम अपने दादा जी के आशिरवाद को महसूस करोगे आप मुझे भिगूती दीजिए मैं उस पेड को बचाओंगा मैं उस पेड की देखरे करूंगा और जैसे ही नैफल लाएंगे सबसे पहले आपको दूंगा गुरुजी जुपनी को मा के काम में हाथ बटाने जाना परा ठीक है ये जगा कैसी है गुरुजी चमपा जगा तो अच्छी है पर गाओं के बीचो बीच है लोगों का आना जाना लगा रहेगा तो पढ़ाई में बाधा आएगी गुरुजी मैं एक ऐसी जगा जानता हूँ जग कोई भी आता जाता नहीं अच्छा चलो आओ बच्चो गुरुजी इस जगा पर कोई आता जाता नहीं यह बिल्कुल सही जगा है हमारे लिए जैसी साई अपेक्षा करते हैं बिल्कुल वैसे ही सिक्षा मिलेगी तुम्हें आपे मेरे साथ साथ प्रकृती से भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा तुम लोगों को हम अपना विद्याले यहीं बनाएंगे जीकुरुजी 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 अध्यापक जी, इस जगह पे तो कोई आता जाता नहीं है बेटा तात्या, हमारे लिए ये बिल्कुल ठीक जगह है सरकार, पेड के नीचे पाठ शाला खोल लिए और तो और महलसा पती के घर में रहता है पता नहीं सरकार, आपने जब उसे घर से बेघर किया था तब उसकी हाला पतली थी लेकिन, लेकिन आज मुझे उसमें कुछ अजीब लगा वो आत्मविश्वास से भरा हुआ था सरकार आत्मविश्वास से न फेट भरता है न शरीर ठकता है पंता सरकारी काम से एहमद नगर जा रहा हूँ नहीं तो उसका आत्मविश्वास चूर चूर करकर रख देता मैं तुम दोनों उस पर दुश्वास बनाए रखो आने के बाद बताता हूँ उसको आत्मविश्वास क्या होता है अल्यों जी सरकार पिता जी पुरे एक दिन के लिए आमन अगर जा रहे विठल की कृपा से सब ठीक हो गया श्रडी में ही आश्रे मिल गया हमें लोगों ने सहायता की हमारी परना तुम्हें इस हालत मिले कर पता नहीं मैं क्या करता ये लोग बहुत अच्छे है फिर भी सोचना तो पड़ेगा न हमें कब तक यहाँ और फिर किन परिस्थितियों में हम अपने बच्चे को जनम देंगे जब हम खुद ही बिना आश्रे के रह रहे हैं हमारे पास तो इतना भी नहीं कि हमारे मूल आवश शक्ताओं को हम पुरा कर सकें ऐसे में मालसा पती जी और उनके परिवार को कितना कश्ट दे भामा चाहता तो मैं भी हूँ कि घर के खर्चों में अपना योगदान दूँ पर विद्याले शुरू किया है पर वहां से भी कुछ कमा पाऊं इसकी संभावना बहुत कम लग रही है मुझे सच कहा अपने बोच बन गए हम मालसा पती जी के परिवार पर बिलकुल सच कहा तुम ले गल्ती मेरी ही मैंने तुम्हें अपनी बेटी मान ये सोच कर कि तुम्हें मुझे अपनी मा मानोगी आज अगर मेरी मा होती तो वो भी इतना नहीं करती जितना आप मेरे लिए कर रहे हैं लेकिन हमें चिंता तो उसकी है जो इस संसार में आने वाला है हमारे पास उसको देने के लिए कुछ भी नहीं है आज माबाप के पास अपने बच्चे को देने के लिए अच्छे संसकार होने चाहिए पाकी सब बेकार है अगर अच्छे संसकार होंगे तो तुम्हारा बच्चा जीमन में किसी भी परिस्थिती का सामना कर पाएगा फिर तुम दोनों तो कितने भाग्य शाली हों तुम्हारे बच्चे को जन्म के साथ ही साइं का अशिरवाद प्राप्थ हों बिल्कुल वैसे ही जैसे तुम दोनों पर साइं का अशिरवाद है अले बाप विठ्थल की मूर्ति की स्थापना भी हो गई उनके नीची यह जो आसन रखा है उसके कड़ाई बहुत ही सुन्दर है मैंने बनाई है मुझे सिलाई और कड़ाई करना बहुत पसंद है भाबा तुम्हारा हाथ बहुत साफ है मेरे खंडोबा के लिए भी यह बिल्कुल ऐसा ही आसन बना दूगे हाँ आप मा बेटी ऐसी वाते करते रहे है मैं चलता हूँ अंता जी सरकार ने माधों पर नजर रखने के लिए कहा है हाँ पंता जी लेकिन यह माधव तो बहुत बड़ा बेशरम निकला वो बेशरम है तो हम उसे भी बड़े बेशरम है देखते हैं कैसे पढ़ाता है वो बच्चों को भिक्षाम दे साई अच्छा हूँ आप आगए आपसे कुछ बात करनी थे पहले आप ये स्विकाद दीजी मेरे साथ आओ साई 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 कहा जा रहे हैं अब साई साई कहा जा रहे आप साई थोड़ा दीरे चलिए मुझे आपसे भामा के बारे में बात करनी है वैसे तो वो मेरे घर में खुश है लेकिन अपने भविश्य को लेकर चिंतित है बहुत परिशान है वो साई क्या हुआ है श्रद्धा सबुरी साई लेकिन आप मुझे कहा लेकर जा रहे हैं हमने कहा था ना आपसे कि वो आदमी भरोसे के लायक नहीं है दे दिया ना इन वक्त पर धोका हसा दिया ना हमें मुझसे भूल हो गए उसे पहचानने में लेकिन अब क्या करें साई साई क्या बात है रिहाना बहुत परिशान दिख रहे हुँ तुम दो हाँ साई दुशाला बुनाई के बाद जिस कारिकर को कड़ाई का काम देते थे अचार्णक से उसनी अपना मेंताना दुगना कर दिया अगर उसके कहें अनुसा हम यह उसे मेंताना दिया वह हमें नुकसान होगा साई हमारे पास इतना समय भी नहीं है कि हम दूसरा कारिकर ढूंडे और वैसे भी आजकल अच्छे कारिकर मिलते कहां और अगर काम रुक्या तो बहुत नुकसान होगा इसमें हम दोनों लोग नुकसान जेलने के हालत में नहीं है साई भामा हा रे हाना भामा बहुत अच्छी कडाई करती है तुम उसे काम दे सकती हो वो कडाई जानती है बहुत अच्छे से वो हमारा काम करेगी क्या क्यों नहीं करेगी खुशी खुशी करेगी या ला तो बड़ा रह्म दिल है अब हमें गाउं में ही कारिगर मिल गया और वो भी ऐसा जिस पर कि हम भरोसा कर सकते है आप लोग अंदर आएए न तो मुझे यहां लाने के पीछे ये कारंधा साई का साई जैसी जिसकी नियत वैसी उसकी परकत साई